इन दिनों सनी देओल अपने बेटे करण देओल को लॉन्च करने की तैयारी में लगे हैं। वो जोरों शोरों से सिर्फ करण का फ्यूचर बनाने में लगे हुए हैं। माना जा रहा है कि काफी बड़े लेवल पर करण को लॉन्च करने की तैयारी चल रही है। कई न्यू कमर के सामने करण को लॉन्च करना सनी के लिए बड़ी चुनौती बन गई है। करण के साथ कई स्टार किड्स बॉलीवुड में अपना करियर शुरू करने जा रहे हैं, इसलिए सनी अपने बेटे की लॉन्चिंग में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते हैं। इसी के चलते सनी ने अपने बेटे की हीरोइन ढूंढने के लिए करीब 400 लड़कियों का ऑडिशन लिया है। इन लड़कियों में 28 को चुना है। अब ये लड़कियां करण के साथ ऑडिशन देंगी, तब सनी इनमें से एक लड़की सेलेक्ट करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पहली बार किसी हीरो की लॉन्चिंग में इतनी लड़कियों का ऑडिशन लिया गया है। इतना ही नहीं, सनी ने अच्छी स्क्रिप्ट भी कुछ इसी तरह से ही तलाश की थी। कई स्क्रिप्ट रिजेक्ट करने के बाद सनी ने अपने बेटे के लिए परफेक्ट स्क्रिप्ट खोज निकाली है। साथ ही कुछ दिनों पहले सनी फिल्म की शूटिंग के लिए बेहतर लोकेशन भी ढूंढते हुए नजर आए थे। बता दें कि करण की पहली फिल्म का नाम पल पल दिल के पास है। सनी के विजेता बैनर के तले ये फिल्म बन रही है। खुद सनी देओल इस फिल्म को डायरेक्ट करेंगे। सनी ने अपने पापा धर्मेंद्र के मशहूर गाने से फिल्म का नाम लिया है। देओल परिवार इस फिल्म को लेकर बेहद एक्साइटेड है।